नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं buxar खबर के साप्ताहिक कार्यक्रम इनसे मिलिए का यह भाग। आज के हमारे मेहमान हैं बिहार के जीएसटी कमिश्नर डॉक्टर यशोवर्धन पाठक। आप डॉक्टर पीएचडी वाले नहीं, एमबीबीएस वाले हैं और बिहार के जीएसटी कमिश्नर हैं, अर्थात एक आईआरएस पदाधिकारी हैं, वर्ष 2002 बैच के। बहरहाल आज इनकी चर्चा हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि आप आईआरएस हैं, इनकी चर्चा इसलिए हो रही है आप छात्रों के बीच, शिक्षकों के बीच इनकी जो तस्वीरें देख रहे हैं, इन्होंने सिमरी प्रखंड के लगभग 10 विद्यालयों में इन दिनों शौचालय, पेयजल, बैठने के लिए बेंच डेस्क आदि की व्यवस्था करनी शुरू की है। हालांकि इनकी पोस्टिंग बक्सर में नहीं, बिहार में है। 30 वर्ष बाद बिहार इनका वापस आना हुआ है। और अक्सर हम लोग बातचीत में करते हैं, कहते हैं आप बड़े अधिकारी बन गए तो क्या आपने अपने ज़िले के लिए, गांव के लिए क्या किया? लेकिन डॉक्टर यशोवर्धन पाठक उसके लिए एक उदाहरण है जिन्होंने ऐसी पहल शुरू की है। आइए अब आपसे हम इनको सीधे रूबरू कराते हैं।
इस साल पिछले वर्ष अक्टूबर में मेरा तबादला पटना हुआ बिहार के जीएसटी ऑडिट कमिश्नर के रूप में। और मैं मूलतः बिहार से रहने वाला हूँ, लेकिन तीस वर्षों बाद बिहार आना हुआ मेरा ट्रांसफ़र के बाद। तो जो मेरा मेरा मूल गांव है, जहां मैं मेरी इच्छा हुई कि मैं अपने जो मेरे गांव को देखूं एक बार जाके, जो हमारे रिश्तेदार हैं, जो हमारे परिवार के लोग हैं या बाकी जो गांव के लोग हैं, एक बार देखूं वहाँ पे। तो जब अपने गांव गया मैं तो वहाँ की जो कन्या विद्यालय की स्थिति मैंने देखी, मेरे को इच्छा हुई कि एक बार स्कूल को देखूं कैसे सरकारी स्कूल चल रहे हैं। तो जो सरकारी कन्या विद्यालय को जब मैंने देखा तो मुझे लगा कि जो सरकारी कन्या विद्यालय की स्थिति है इसको हम और बेहतर कर सकते हैं। हमारे पास भारत सरकार के प्रधानमंत्री स्वच्छता फंड से हर विभागाध्यक्ष को कुछ स्वच्छता संबंधित कार्य कराने होते हैं। तो मेरी मानस यह बनी कि जो स्वच्छता, प्रधानमंत्री जी का स्वच्छता फंड है, उसको मैं गांव के सरकारी कन्या विद्यालय में व्यय करूं, वहाँ पे टॉयलेट्स बनवाऊं, क्योंकि टॉयलेट्स की स्थिति अच्छी नहीं थी, टॉयलेट्स जर्जर अवस्था में थी, टॉयलेट्स में पानी की सप्लाई नहीं थी, पाइपलाइन से पानी नहीं था, ओवरहेड टंकी नहीं थी, कहीं-कहीं सबमर्सिबल नहीं था, और भी कहीं समस्याएं थी शौचालय, टॉयलेट्स और पानी से संबंधित।
सर, आप अपने गांव या इलाके में कितने विद्यालयों को अब तक ऐसी सुविधा से जोड़ चुके हैं?
हम लोग पिछले वर्ष, पिछले वित्तीय वर्ष में हमने बारह स्कूल्स को टेकअप किया और करीब इक्यावन टॉयलेट्स हम लोग कर चुके हैं। इक्यावन टॉयलेट्स बनवाए, इक्यावन टॉयलेट्स का हमने कायाकल्प करा। इस वर्ष हम लोग पाँच टॉयलेट्स और, पाँच विद्यालय और ले चुके हैं और करीब एवरेज एक विद्यालय में चार से पाँच टॉयलेट का कायाकल्प होता है।
सर, आपका काम तो सराहनीय है, लेकिन हम यह जानना चाहें आपसे कि स्वच्छता का फंड तो गांव की गली पर भी खर्च किया जा सकता है, फिर आपने विद्यालय को क्यों चुना?
देखिए, मैं अपनी शिक्षा से एक डॉक्टर हूँ। आपकी, आपका प्रश्न बहुत वाजिब है। तो शिक्षा जब तक जो हमारे गांव में, हमारे प्रदेश में जब तक जो बच्चे बच्चियाँ विद्यालय में जो पढ़ रहे हैं उनको पढ़ने का एक अच्छा माहौल नहीं मिलेगा, वो विद्यालय आने को प्रेरित नहीं होंगे। हैंडपंप और डब्बे से जो पानी लेकर टॉयलेट्स जाने की पुरानी पद्धति है वही चल रही है। तो ये देखकर थोड़ा असहज होते हैं हम और हमें लगता है कि शायद इसको हम बेहतर कर सकें। तो जब तक हम अपने स्कूल को बेहतर नहीं कर सकेंगे, सरकारी स्कूल को बेहतर नहीं कर सकेंगे और उसमें भी जो कन्या विद्यालय को अच्छे से अच्छा नहीं करेंगे, तब तक मुझे लगता है विकास की दौड़ में शायद हम पीछे रह जाएंगे।
सर, इसके अलावे भी जैसा कि हम लोगों ने उस क्षेत्र में भ्रमण किया तो बातचीत के दौरान पता चला कि आपके इस पहल से प्रभावित होकर स्वच्छता के अलावे पुस्तक, लाइब्रेरी, बच्चों के बैठने के लिए कुर्सियाँ, टेबल भी मिले हैं विद्यालयों में, उसकी भी पहल हुई है।
जी, अभी उसकी शुरुआत हुई है। जो स्वच्छता का कार्य हम कर रहे हैं वो प्रधानमंत्री जी के स्वच्छता फंड से कर रहे हैं। उस कार्य को देखकर कुछ कॉरपोरेट जगत के लोगों ने मुझसे संपर्क किया और मेरे कार्य के दौरान भी कुछ मेरे संपर्क में आते हैं, कुछ मेरे व्यक्तिगत मित्र भी हैं, तो उन्होंने भी अपनी इच्छा जताई कि वो भी इस स्कूल के कायाकल्प के, सरकारी स्कूल्स के कायाकल्प के प्रयास में जो मेरी मेरा ये जो कार्य चल रहा है इसमें वो भी अपना योगदान देना चाहते हैं। तो चूँकि जो स्वच्छता का कार्य है उसके पास वो हम लोग अपने सरकारी फंड से कर रहे हैं। उसके अलावा कहीं-कहीं विद्यालयों में टेबल, बेंच, कुर्सियां नहीं हैं बच्चों के बैठने के लिए, कहीं-कहीं पुस्तकालय नहीं है, बच्चों के पास पढ़ने के लिए पढ़ने की सामग्री नहीं है, कहीं-कहीं खेलने की, खेल कूद के लिए कोई व्यवस्था नहीं है। तो इस चीज़, इन चीज़ों के लिए कहीं-कहीं प्रिंसिपल के कमरे, शिक्षकों के कमरे ऐसे नहीं हैं कि शिक्षक उन कमरों में बैठकर अच्छा अनुभव करें। तो कॉरपोरेट्स ने कुछ देश के बड़े कॉरपोरेट्स ने इच्छा जताई है कि वो इनको ठीक करेंगे और वो आके इसका एक विद्यालयों को देख चुके हैं, पाँच सात विद्यालयों को वो प्रथम दृष्टया देखकर और उन्होंने इनको ठीक करने का भी मुझे आश्वासन दिया है और इस पे उनके अपने जो कॉरपोरेट्स अप्रूवल हैं उस दिशा में वो बढ़ रहे हैं।
सर, आपसे बातचीत करके अच्छा लगा। कुछ संदेश देना चाहेंगे बच्चों के लिए या अन्य वैसे लोगों के लिए जो कुछ इस तरह के एनजीओ वगैरह चलाते हैं या सामाजिक कार्य करने का दम भरते हैं, उनके लिए आप क्या कहेंगे?
देखिए, buxar की जो विश्व में या कहीं पे भी ख्याति है, वो ख्याति एक विद्या की नगरी के रूप में ही है। हम इसे मानते हैं कि भगवान श्री राम जी की यहाँ पे शिक्षा दीक्षा हुई थी। तो अगर यहाँ पे शिक्षा की व्यवस्था सर्वोत्तम नहीं होगी, अगर यहाँ के विद्यालय जो हमारे मंदिर हैं एक प्रकार से, अगर वो उत्तम नहीं होंगे, वो बढ़िया से बढ़िया नहीं होंगे, तो मेरा समझ है किसी भी समाज का, किसी भी यूनिट का डेवलपमेंट, विकास जिस प्रकार से हम चाह रहे हैं शायद नहीं हो पाएगा। तो इसी प्रयास में विद्यालय, सरकारी विद्यालय और कन्या सरकारी विद्यालय, उनको हमें बेहतर करना होगा ताकि एक बहुत बड़ा वर्ग भी विकास की इस दौड़ में पूरे समाज के साथ जुड़ जाए।
इनसे मिलिए कार्य साप्ताहिक कार्यक्रम में हम आपको जिससे मिलवाते हैं उसके बारे में कुछ व्यक्तिगत जानकारियां भी देते हैं। जैसे कि डॉक्टर यशोवर्धन पाठक सिमरी प्रखंड के नियाजीपुर के रहने वाले हैं, वर्ष 2002 बैच के आईआरएस पदाधिकारी हैं। इनके दादा ललन जी पाठक गांव से धनबाद चले गए थे, कोल इंडिया में काम किया। पिता श्रीनिवास पाठक के साथ यह लोग धीरे धीरे आगे बढ़ते गए और 30 साल बाद नौकरी के क्रम में जब बिहार तबादला हुआ तो इनको इनका गांव खींच लाया और आज अपने गांव ही नहीं आसपास के कई विद्यालयों का कायाकल्प वे कर रहे हैं। ऐसे लोगों से हम आगे भी मिलते रहेंगे और जो शिक्षा मिलेगी आपसे अवगत कराते रहेंगे।